Hello, welcome to my channel. आज हम साइंस से class six chapter six changes around us के Questions Answers करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन है, to walk through a waterlogged area you usually shorten the length of your dress by folding it. Can this change be reversed? जब हम किसी ऐसे एरिया से गुजरते हैं जहाँ पर पानी भरा होता है तो हम क्या करते हैं, अपनी ड्रेस की लेंथ को फोल्ड कर लेते हैं। जैसे किसी ने मान लो पैंट पहन रखी है तो इसको फोल्ड कर कर छोटा कर लेते हैं, मतलब निक्कर की तरह हम कर लेते हैं इतना छोटा। उसके बाद can this change be reverse, क्या ये वापस, जैसे मान लो हम इस एरिया से बाहर निकलते हैं तो क्या इसको वापस पैंट की तरह हम सीधा कर सकते हैं इतना लंबा? आंसर है yes, by unfolding the dress this change can be reversed. हम इसको दोबारा से अनफोल्ड कर देंगे और यह पैंट की तरह फिर से हो जाएगा। तो ये एक रिवर्सिबल चेंज है। रिवर्सिबल चेंज क्या होता है? जो भी सब्सटेंस पहले था वैसा ही हो जाता है। तो जो ये चेंज हुआ ये रिवर्सिबल चेंज का एग्जाम्पल हुआ। क्वेश्चन नंबर टू है, you accidentally dropped your favourite toy and broke it. हमारे हाथ से अचानक कोई खिलौना गिरता है और टूट जाता है। This is a change you did not want, और हम नहीं चाहते थे कि हमारा खिलौना टूट जाए। Can this change be reversed? क्या दोबारा से पहले जैसा खिलौना बन सकता है? आंसर है no, it can not be reversed, so it is an irreversible change. जो टॉय था वो पहले जैसा, वो जो टॉय था वो टूट गया और वो पहले जैसा नहीं बन सकता। So this is an example of irreversible change. कोई भी सब्सटेंस है अगर वो वापस वैसा ही नहीं बन सकता जो पहले था, तो ऐसा जो चेंज होता है वो इरिवर्सिबल चेंज का एग्जाम्पल होता है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, some changes are listed in the following table. इस टेबल में कुछ चेंजेस दिखाए गए हैं। For each change write in the blank column whether the change can be reverse और नॉट. तो ये जो चेंजेस टेबल में दिखाए गए हैं ये रिवर्स हो सकते हैं या नहीं। फर्स्ट है sawing a piece of wood, किसी भी लकड़ी के, लकड़ी को पीसेज में काटना, can be reversed और नॉट. तो इसमें आएगा नो, क्योंकि अगर एक बार लकड़ी के, लकड़ी को टुकड़ों में काट दिया तो उसको दोबारा से हम पहले जैसा नहीं बना सकते। मेल्टिंग ऑफ आइस कैंडी, कोई आइस है अगर वो मेल्ट हो जाती है तो अगर हम उसको फ्रिज में रख देंगे तो दोबारा से आइस बन जाएगी, तो ये ऐसा आएगा इसमें। Dissolving sugar in water, water को, वाटर में शुगर को डिजोल्व कर देते हैं। अगर हम उसको उबालते हैं, बॉईल करते हैं, तो दोबारा से शुगर रह जाएगी और वाटर इवेपोरेट हो जाएगा, तो इसमें भी ये भी आएगा yes it's can be reversed. The cooking of food, जब एक बार फूड कुक हो जाता है तो पहले जैसा नहीं बनता है, तो ये रिवर्स नहीं हो सकता। राइपिंग ऑफ मैंगो, ये भी रिवर्स नहीं हो सकता। पहले एक कच्चा आम था और वो पक जाता है, राइप हो जाता है, दोबारा से वो कच्चा नहीं हो सकता। सोरिंग ऑफ मिल्क, दूध का खट्टा होना, तो ये भी अगर एक बार दूध खट्टा हो जाता है तो वापस पहले जैसा दूध नहीं बन सकता। जो रिवर्स हो सकते थे वो यहाँ पर यस लिख दिया है, जो रिवर्स नहीं हो सकते वहाँ पर नो लिख दिया है। ये देखिए इसके आंसर आप यहाँ से भी लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, a drawing sheet changes when you draw a picture on it, can you reverse this change? Answer है it is all depends on situations. देखिए हम जब किसी भी ड्राइंग शीट पर ड्राइंग बनाते हैं, कुछ एक पिक्चर बनाते हैं, पिक्चर ड्रॉ करते हैं, तो क्या इसे रिवर्स कर सकते हैं कि एक बार उस पिक्चर को मिटा दिया तो पहले जैसा पेज हमें मिल गया, क्या ऐसे हो सकता है? तो ये डिपेंड करता है कि कैसी सिचुएशन है। अगर हमने उसे पक्के कलर से बनाया होगा तो उसको रिवर्स नहीं किया जा सकता। अगर हमने पेंसिल से बनाया है तो उसको इरेज करके पहले जैसा पेज बन सकता है। तो फर्स्ट सिचुएशन क्या है, by erasing the drawing we can undo the change. For example, if we draw with the help of pencil we can erase the drawing by using an eraser. This is a reversible change. अगर हमने पेंसिल से ड्राइंग की है तो उसको मिटा देंगे तो ये वाला चेंज हो गया reversible change. If we draw using a pen we can not erase the drawing. अगर हमने पेन से ड्राइंग की है तो हम इस पेन को इरेज नहीं कर सकते, और कलर्स से ड्राइंग की है तो कलर्स को भी इरेज नहीं कर सकते। So then this change can not be reversed, so it is irreversible change. Question number five है, give examples to explain the difference between changes that can और can not be reversed. कुछ चेंजेस ऐसे होते हैं जिनको रिवर्स किया जा सकता है, कुछ चेंजेस ऐसे होते हैं जिनको रिवर्स नहीं किया जा सकता। इनका डिफरेंस एक्सप्लेन करना है। आंसर है examples of reversible change. Reversible change वो चेंजेस होते हैं जिसमें किसी भी सब्सटेंस में कुछ चेंज आता है और उसको पहले जैसा ही बना दिया जा सकता है, तो वो होता है रिवर्सिबल चेंज का एग्जाम्पल। जैसे melting of ice into water, ice है वो वाटर वो मेल्ट हो जाती है तो वाटर बन जाती है। फिर दोबारा से अगर हम उस वाटर को फ्रिज करते हैं, फ्रिज में रख देते हैं, तो दोबारा से आइस बन जाती है। तो ये क्या किसका एग्जाम्पल हुआ, रिवर्सिबल चेंज का एग्जाम्पल हुआ, क्योंकि वो रिवर्स होकर दोबारा से आइस में चेंज हो गया, वाटर रिवर्स होकर आइस में चेंज हो गया। Folding a paper पेपर को अगर फोल्ड करते हैं और उसको अनफोल्ड कर देते हैं फिर हम, तो ये भी रिवर्सिबल चेंज का एग्जाम्पल हो गया। Hot milk to cold milk, by boiling milk we can make it warm. जब दूध गर्म होता है वो ठंडा हो जाता है, हम दोबारा से उसको गर्म कर कर फिर दोबारा से हॉट कर सकते हैं, तो ये भी रिवर्सिबल चेंज का एग्जाम्पल है। एग्जाम्पल ऑफ इरिवर्सिबल चेंजेज। अब इरिवर्सिबल चेंजेस क्या होते हैं? जो सब्सटेंस पहले जैसा नहीं हो सकता तो वो इरिवर्सिबल चेंज के एग्जाम्पल हैं। जैसे बर्निंग ऑफ कैंडल, अगर एक बार कैंडल बर्न हो गई तो दोबारा पहले जैसी कैंडल नहीं हो सकती। बर्स्टिंग ऑफ क्रैकर्स, पटाखे जो फूटते हैं तो पहले जैसा ही पटाखा नहीं बन सकता। कटिंग ऑफ ट्रीज, एक बार हम ट्री को काट देते हैं तो पहले जैसा ट्री नहीं बन सकता। तो ये एग्जाम्पल है इरिवर्सिबल चेंज के। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, a thick coating of paste of plaster of Paris is applied over the bandage on a fractured bone. कोई भी बोन फ्रैक्चर हो जाती है तो उस पर प्लास्टर ऑफ पेरिस का एक प्लास्टर किया जाता है, पीओपी का एक प्लास्टर किया जाता है। It becomes hard on drying to keep the fracture bone immobilised. इस ये थोड़ी देर में हार्ड हो जाता है, जो प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो प्लास्टर है वो हार्ड हो जाता है थोड़ी देर में। Can the change in POP be reversed? तो क्या ये जो पीओपी जो प्लास्टर हुआ है क्या ये वापस रिवर्स्ड हो सकता है? नहीं। आंसर इसका, when water is added to POP it undergoes a chemical change. जब पीओपी में वाटर ऐड किया जाता है तो एक केमिकल चेंज इसमें होता है। Its composition changes and it converted into another substance. और इसमें जो चेंज आता है तो ये बिल्कुल ही न्यू सब्सटेंस में चेंज हो जाता है। Since it is a chemical change, और यह एक केमिकल चेंज है और हम जानते हैं जो केमिकल चेंज होता है वो इरिवर्सिबल चेंज होता है, so it can not be reversed, it is irreversible change. Question number seven है, a bag of cement laying in the open gets wet due to rain during the night. एक सीमेंट का बैग है वो रात को बाहर रह जाता है और बारिश आ जाती है और बारिश में वो भीग जाता है। The next day the sun shines brightly, और दूसरे दिन धूप निकलती है तेज। Do you think the changes which have occurred in the cement could be reversed? अब ये बताइए जो सीमेंट है उसमें क्या क्या चेंजेस आते हैं और जो चेंजेस आते हैं क्या वो रिवर्स्ड हो सकते हैं। तो जब ये सीमेंट पानी से भीग जाती है तो वो हार्ड हो जाती है। Due to water cement hardens and its composition changes. Since it is chemical change which can not be reversed. जब यह हार्ड हो जाती है तो इसके जो कंपोजिशन है वो चेंज चेंज हो जाते हैं। मीन्स यह जो सीमेंट है इसमें जब वाटर ऐड करते हैं तो ये केमिकल चेंज का एग्जाम्पल है। इसमें केमिकल चेंज होता है और केमिकल चेंज को रिवर्स नहीं किया जा सकता। So this is example of irreversible change. तो यहाँ तक Questions Answers ख़त्म होते हैं। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन समझ नहीं आया या कुछ भी समझ नहीं आया तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। Thank you.